MKR पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Mandeep. इस वीडियो में करेंगे Class 9th के सब्जेक्ट मैथ्स से चैप्टर नंबर 7 Triangles की exercise 7.3। exercise 7.3 में टोटल 5 क्वेश्चंस है। एक एक करके सभी क्वेश्चंस को इसी वीडियो में सोल्व करेंगे। exercise 7.3 के अलावा इस चैप्टर Triangles की जो भी अदर वीडियोज हैं, exercise 7.1, 7.2 या फिर इंट्रोडक्शन वाली वीडियो, सभी की अलग-अलग वीडियो बनाई गई है। सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किए गए हैं, उनको देख लेना और चैप्टर को जल्दी से कंप्लीट कर लेना। इस वीडियो में exercise 7.3 शुरू कर देते हैं नेक्स्ट पेज से। एक्सरसाइज में सबसे पहले हमारे पास आ जाता है question number 1। Question number 1 में कहता है triangle A B C and triangle D B C are two isosceles triangles on same base B C and vertices A and D are on same side of B C C figure. If A D is extended to intersect B C at P, show that. सबसे पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन में हमें यहाँ पर ट्राइंगल दिए गए हैं ए बी सी और डी बी सी। देखो ए बी सी हमारा एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है। आइसोसेलेस ट्राइंगल की ए बी और ए सी वाली जो साइड्स हैं जिन पे सिंगल मार्क किया गया है, ये एक दूसरे के इक्वल दी गई हैं। आइसोसेलेस ट्राइंगल एक दूसरे के दो साइड इसमें एक दूसरे के इक्वल होती हैं। इसी तरह से डी बी सी हमारा ट्राइंगल है, ये वाला ट्राइंगल, इसकी भी दो साइड एक दूसरे के इक्वल हैं भाई, डी बी और डी सी ये एक दूसरे के इक्वल हमें गिवन हैं। जो भी हमारे ये दोनों ट्राइंगल हैं इनका बेस जो है वो सेम है, दोनों ट्राइंगल बी सी पर ही बने हुए हैं। इसके अलावा जो हमारे वर्टिसेस ए और डी हैं इनको ज्वाइन कर दिया गया है और डी पॉइंट से आगे कुछ इस तरह से बढ़ा दिया गया है इस पी पॉइंट तक कि ये पी वाला पॉइंट बी सी को इंटरसेक्ट करता है। ठीक है, कहां पर इंटरसेक्ट करता है? पी पॉइंट पर इंटरसेक्ट करता है, यानी कि यहां पर आके बी सी को ये डिवाइड कर देता है। अब हमें इस क्वेश्चन में चार चीजें करनी है, तो एक एक करके करेंगे। पहले वाले पार्ट में है ट्राइंगल ए बी डी और ए सी डी, इनको हमें कॉन्ग्रुएंट करना है। तो पहले वाले पार्ट में जो भी हमारे दोनों ट्राइंगल्स हैं, कौन कौन सा है भाई? ट्राइंगल ए बी डी है एंड दूसरे वाला मेरा ट्राइंगल कौन सा है? ट्राइंगल ए सी डी है। इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट करना है ना, तो ट्राइंगल देखो कौन कौन से हैं फिगर में। ए बी डी वाला मेरा ट्राइंगल आपको दिख रहा है, ये वाला ट्राइंगल है, और दूसरा कौन सा है? ए सी डी वाला ट्राइंगल। इन दोनों ट्राइंगल्स को मुझे कॉन्ग्रुएंट करने के लिए क्या करना पड़ेगा? ए बी जो है वो ए सी के इक्वल है, इसमें हमारी ए बी आती है, इसमें हमारी ए सी आती है। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं कि भाई ए बी इक्वल हो जाएगी मेरी ए सी के, और ये कैसे हुई है, ये हमें दी गई है क्वेश्चन में ही, तो रीजन लिख देंगे यहां पर गिवन। ठीक है, दो आइसोसेलेस ट्राइंगल हैं जिनकी ये वाली साइड इक्वल हमें गिवन है। बिल्कुल इसी तरह से जो हमारा डी बी सी ट्राइंगल है ये भी क्या है? आइसोसेलेस ट्राइंगल है। तो भाई ये वाली साइड भी एक दूसरे के इक्वल होंगी। ये कौन सी है? बी डी और ये है सी डी। आप देखो इसमें बी डी आ रहा है और इसमें सी डी आ रहा है, यानी कि ये दोनों साइड बी डी और इक्वल हो जाएगी हमारी यहाँ पर सी डी के। इसका भी रीजन क्या हो जाएगा, ये भी गिवन है, ये भी हमें दी गई हैं। आप देख सकते हो ए बी डी में हमारी ये वाली साइड बी डी आ जाती है और ए सी डी में ये वाली साइड हमारी सी डी आ जाती है। इसके बाद आप देखो जो हमारा ये वाला ट्राइएंगल है और ये वाला ट्राइएंगल है, इन दोनों में हमारी ये वाली साइड ए डी आती है, दोनों में ये कॉमन है। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं भाई ए डी इक्वल्स टू में हो जाएगा मेरे पास ए डी। रीजन आपको पता है ना, रीजन में क्या लिखना है, कॉमन, ये दोनों ट्राइएंगल्स में आती है तो कॉमन हो जाएगी। हमारे पास तीन पॉइंट्स मिल गए हैं ट्राइएंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करने के लिए। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं कि भाई जो भी मेरा ट्राइएंगल है, ट्राइएंगल ए बी डी, ये कॉन्ग्रुएंट हो जाता है किसके, ट्राइएंगल ए सी डी के। दोनों ट्राइएंगल हमें फर्स्ट वाले पार्ट में कॉन्ग्रुएंट करने थे, यहाँ पर हमने कर दिए हैं। कौन से रूल से हुए हैं ये जरूरी है लिखना। हमें तीनों यहाँ पर पॉइंट्स में साइड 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 मिली हैं इक्वल, तो ऐसे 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 कॉन्ग्रुएंसी रूल से ये दोनों एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं। अब ये दोनों ट्राइएंगल्स एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं तो सीपीसीटी वाला रूल भी हम यूज कर सकते हैं कुछ चीजें निकालने के लिए। आपको ध्यान क्या रखना है कि भाई ये दोनों ट्राइएंगल हमारे कॉन्ग्रुएंट हो चुके हैं। फर्स्ट वाला पार्ट कंप्लीट हुआ, अब सेकंड वाला पार्ट करने के लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर वन के सेकंड वाले पार्ट पर आ जाते हैं। इसमें क्या करना है, ट्राइएंगल ए बी पी और ए सी पी को हमें कॉन्ग्रुएंट करना है। अब कौन कौन से ट्राइएंगल हैं, देखो ए बी पी वाला ट्राइएंगल ये दिखाई दे रहा है आपको, और दूसरा ट्राइएंगल हमारा है ए सी पी। इन दोनों ट्राइएंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करना है तो सबसे पहले क्या किया जाएगा, जो हमारी ए बी साइड है वो इस ट्राइएंगल के ए सी के इक्वल हो जाएगी। तो इस तरह से मैं लिख सकता हूं ए बी इक्वल्स टू में हो जाएगा यहां पर ए सी के। अब सेकंड पॉइंट हमें देखना होगा। सेकंड पॉइंट हमें यहां पर आप देखो हमने क्या किया था, फर्स्ट वाले पार्ट में ए बी डी और ए सी डी को कॉन्ग्रुएंट कर दिया था। तो दोनों ट्राइएंगल, ये ट्राइएंगल और ये ट्राइएंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट अगर हो गए हैं तो यहां पर जो एंगल वन है और जो एंगल टू है वो क्या हो जाएंगे भाई, एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। मैं इस तरह से लिख सकता हूं एंगल वन इक्वल्स टू में एंगल टू, ये क्या हो जाता है भाई, सीपीसीटी से ये एक दूसरे के इक्वल हो जाते हैं। अगर ये दोनों ट्राइएंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं तो इनके करस्पॉन्डिंग पार्ट एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। ये हमारी हो गई है फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। अब जो भी हमारी ये फर्स्ट इक्वेशन है ये एज it is यहां पर लिख देनी है। जो भी हमारा ट्राइएंगल यहां पर है ए बी, सॉरी यहां पर हमारा ट्राइएंगल है A B P, A B P वाले में एंगल वन आता है। उसके बाद जो हमारा ए सी पी है इसमें हमारे पास एंगल टू आता है। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं कि भाई एंगल वन जो है वो इक्वल हो जाएगा हमारा एंगल टू के। इसका रीजन हमें क्या लिखना है, पहले वाले का रीजन हो जाएगा गिवन और दूसरे वाले का रीजन क्या हो जाएगा, बाय इक्वेशन फर्स्ट, फर्स्ट वाली इक्वेशन में हम ये कर चुके हैं, रीजन हम दे चुके हैं यहाँ पर, ठीक है। तो फर्स्ट वाली इक्वेशन से हमारा सेकंड पॉइंट आ गया। अब थर्ड पॉइंट की बात करते हैं। जो भी हमारा ये वाला ट्राइएंगल है ए बी पी और जो भी हमारा ट्राइएंगल है ए सी पी, इन दोनों की एक कॉमन साइड आपको दिखेगी। देखो इसमें भी हमारी ए पी साइड दोनों ट्राइएंगल में, इधर वाले ट्राइएंगल में भी आती है, इधर वाले ट्राइएंगल में भी आती है। तो मैं इस तरह से कह सकता हूं कि भाई ए पी इक्वल हो जाएगी हमारी यहां पर जो भी ए पी साइड है उसी के रीजन क्या हो जाएगा, दोनों ट्राइएंगल्स में आती है तो रीजन में लिख देंगे कॉमन। सिंपल सा ये रीजन हो गया है, हमें यहाँ पर तीन पॉइंट मिल जाते हैं। तो मैं कह सकता हूं कि जो भी मेरा ट्राइएंगल है भाई ए बी पी वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्राइएंगल ए सी पी के। कौन से रूल से हुआ है ध्यान से देखो, पहले हमें साइड मिली फिर एंगल फिर साइड मिली, तो मैं कह सकता हूं side angle side congruency rule से ये एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हो गए हैं। सेकंड वाले पार्ट में हमने इन दोनों ट्राइएंगल्स को कॉन्ग्रुएंट कर दिया। अभी थर्ड वाला पार्ट भी है, उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर वन के थर्ड वाले पार्ट की बात करते हैं। इसमें हमें शो करना है कि AP bisect angle A as well as angle D. जो हमारी ये लाइन ए पी है ये एंगल ए को बाइसेक्ट करती है और साथ ही एंगल डी को भी बाइसेक्ट करती है। तो जो भी यहाँ पर एंगल डी पे हमारे बनने वाले एंगल्स हैं, मान लेते हैं ये एंगल थ्री होगा, ये एंगल हमारा फोर होगा। अब एक सिंपल सी बात यहां पर देखो, हमने क्या किया था भाई, फर्स्ट इक्वेशन में एंगल वन और एंगल टू एक दूसरे के इक्वल हैं, ये हमने लिख लिया था ना। तो यहां पर एज it is वो लिख देते हैं एंगल वन इक्वल्स टू में एंगल टू, इसका रीजन यहां पर लिख देंगे बाय इक्वेशन फर्स्ट, फर्स्ट वाली इक्वेशन से हमने ये लिख दिया है। अगर एंगल वन और एंगल टू एक दूसरे के इक्वल हैं, भाई ये वाला एंगल और ये वाला एंगल एक दूसरे के इक्वल हैं, it means जो भी हमारी ये लाइन है एपी, ये इस पूरे एंगल ए को क्या करती है, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देती है। तो यहां पर मैं क्या लिख सकता हूं, देयरफॉर एपी बाइसेक्ट्स एंगल ए। भाई एंगल ए को तो ये बाइसेक्ट करती है, अब एंगल डी को बाइसेक्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एंगल थ्री और एंगल फोर को इक्वल करके दिखाना पड़ेगा। एंगल थ्री और एंगल फोर को कैसे इक्वल करेंगे, मैं दो ट्राइएंगल्स यहां पर लूंगा भाई, डी बी पी और यहां पर सी डी पी, इन दोनों ट्राइएंगल्स को हमें कॉन्ग्रुएंट करना होगा। तो लिख लेता हूं यहां पर मैं इन ट्राइएंगल, पहला आ जाएगा मेरे पास डी बी पी और दूसरा ट्राइएंगल आ जाएगा मेरे पास कौन सा, डी सी पी। इन दोनों ट्राइएंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करने के लिए सबसे पहले क्या, देखो भाई बी डी और सी डी ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं, तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं भाई बी डी इक्वल हो जाएगा ये सी डी के। रीजन क्या हो जाएगा, ये हमें दिया गया है, ये दोनों साइड एक दूसरे के इक्वल हैं, क्योंकि ट्राइएंगल यहां पर क्या है, ये दोनों ट्राइएंगल मतलब ये वाला ट्राइएंगल आइसोसेलेस है, तो ये साइड एक दूसरे के इक्वल हो गई। दूसरी चीज यहां पर देखो, जो ये वाली डी पी है ये इधर वाले ट्राइएंगल की भी साइड है, इधर वाले ट्राइएंगल की भी साइड है, तो मैं लिख सकता हूं कि भाई डी पी ये इक्वल होगी हमारी डी पी के ही, क्योंकि दोनों ट्राइंगल्स में आती है, तो रीजन हो जाएगा यहाँ पर कॉमन। इसके बाद थर्ड पॉइंट इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान से समझना। हमने क्या किया था, जो भी हमारा ए बी पी और ए सी पी है, इन दोनों ट्राइंगल्स को हमने क्या कर दिया था भाई, कॉन्ग्रुएंट कर दिया था। ये दोनों ट्राइंगल्स अगर कॉन्ग्रुएंट हो गए तो मैं क्या कह सकता हूं कि भाई बी पी और सी पी जो इनकी करस्पॉन्डिंग साइड्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगी। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं बी पी इक्वल हो जाएगा सी पी के, कौन से रूल से हुआ भाई, C P C T rule से। सेकंड वाले पार्ट में जो दो ट्राइंगल्स हमने कॉन्ग्रुएंट किए थे उनसे ये कंक्लूजन हम निकाल सकते हैं। इसको हम कह देंगे इक्वेशन नंबर सेकंड। इसी सेकंड इक्वेशन को यहां पर लेकर आ जाएंगे भाई, जो भी सेकंड इक्वेशन हमारी है उसमें लिख देंगे हम बी पी इक्वल्स टू में हो जाएगा सी पी। रीजन यहां पर लिख देंगे, क्या रीजन होगा, हम कहां से लेकर आए हैं इसको, सेकंड इक्वेशन से। तो यहां पर मैं लिख देता हूं बाय इक्वेशन सेकंड। ठीक है, सिंपल चीज, यहां पर हमें तीन चीजें मिल गई हैं, तीनों साइड मिली हैं, तो मैं कह सकता हूं कि भाई जो भी मेरा ट्राइंगल है डी बी पी वो कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा ट्राइंगल किसके भाई, डी सी पी के। और कौन से रूल से हुआ है, साइड मिली है हमें तीनों, तो S S S congruency rule से ये हो जाता है। अब सिंपल सी बात बताओ, ये छोटा वाला ट्राइंगल हमारा है और ये वाला ट्राइंगल है, ये दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं, तो एक लाइन यहां पर मैं क्या लिख सकता हूं कि जो भी मेरा एंगल थ्री है वो एंगल फोर के इक्वल हो जाएगा। कौन से रूल से होगा भाई, सीपी सीटी रूल से हो जाएगा। अगर एंगल थ्री और एंगल फोर एक दूसरे के इक्वल हो गई तो हम ये कह सकते हैं कि एपी लाइन इस एंगल डी को बाइसेक्ट करती है, क्योंकि दो इक्वल पार्ट्स में ये डिवाइड करती है, थ्री और फोर इक्वल हो चुके हैं। तो एक लाइन यहां पर लिख देंगे, देयरफॉर एपी बाइसेक्ट्स एंगल डी। जो भी हमारी एपी है वो एंगल ए को बाइसेक्ट करती है, क्योंकि एंगल वन और एंगल टू एक दूसरे के इक्वल हैं, और एपी हमारी एंगल डी को भी बाइसेक्ट करती है, क्योंकि एंगल थ्री और एंगल फोर एक दूसरे के इक्वल आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड वाला पार्ट भी हमने कंप्लीट कर लिया, अभी फोर्थ वाला पार्ट बचा है, उसके लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर वन का लास्ट वाला पार्ट देखते हैं। इसमें हमें दिया है AP is perpendicular bisector of BC। हमें शो करना है कि एपी वाली जो हमारी ये लाइन है फिगर में देखोगे ये बीसी को परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करती है। अब देखो बीपी और सीपी एक दूसरे के इक्वल हैं, ये तो हम शो कर चुके हैं। यहां पर आप देख सकते हो बीपी सीपी एक दूसरे के इक्वल हो गए। अब हमें ये भी शो करना पड़ेगा कि यहां पर जो एंगल बनता है वो नाइंटी डिग्री का है, तभी उसको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हम कह सकते हैं। अब इसको शो करने के लिए सबसे पहला पॉइंट क्या होगा, सेकंड वाले पार्ट में जिन दो ट्राइंगल्स को हमने कॉन्ग्रुएंट किया था उसी को सबसे पहले यहां पर लिखा जाएगा। हमारा ट्राइंगल यहां पर आ जाएगा, इन्हीं दोनों ट्राइंगल्स को ले लेंगे, triangle A B P and ये हमारा कॉन्ग्रुएंट हो गया था ट्राइंगल ए सी पी से कौन से रूल से किया था हमने, S A S congruency rule से सेकंड वाले पार्ट को हमने सोल्व किया था। इन दोनों ट्राइंगल्स को कॉन्ग्रुएंट हमने कर दिया था। अगर ये दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं तो यहां पर जो एंगल बनेगा और यहां पर जो एंगल बनेगा, चलो इन एंगल्स की नेमिंग कर देते हैं। मान लो ये एंगल 5 है और इधर जो एंगल है ये हमारा 6 है। अगर देखो ए बी पी, ये वाला हमारा ए बी पी वाले में कौन सा हमारा एंगल आता है, एंगल नंबर 5 आ रहा है। और ए सी पी वाले में हमारा कौन सा एंगल आता है भाई, एंगल नंबर 6 आता है। तो मैं ये कह सकता हूं कि ए बी पी का एंगल नंबर 5 है और ए सी पी ट्राइंगल का एंगल नंबर 6, ये एक दूसरे के इक्वल होंगे। कैसे होंगे भाई, C P C T rule से होंगे, क्योंकि दोनों ट्राइंगल्स एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल हो जाएंगे। इसके बाद जो हमारा चैप्टर नंबर 6 लाइंस एंड एंगल्स था, उसमें हमने क्या सीखा था, यहां पर मैं लिखता हूं ऑन लाइन बी सी, यहां पर मैंने लिखा ऑन लाइन बी सी, जो भी हमारा बी सी वाली लाइन है वो एक सीधी लाइन है, ठीक है, बी सी एक सीधी लाइन है, इसके पी पॉइंट पर एंगल 5 और एंगल 6 दो एंगल्स बनते हैं। इन दोनों को मैं ऐड करूंगा तो क्या होगा, एंगल 5 प्लस में एंगल 6 करूंगा तो इनका सम कितना होगा भाई, 180 डिग्री का होगा, क्योंकि ये दोनों क्या करते हैं, लीनियर पेयर बनाते हैं। लीनियर पेयर का सम 180 डिग्री होता है। अब यहां पर क्या करना होगा, देखो एंगल 5 और एंगल 6 एक दूसरे के इक्वल हैं, तो मैं इसे एंगल 5 की जगह पर, एंगल 5 एंगल 6 के इक्वल है तो एंगल 5 की जगह पर मैं क्या लिख सकता हूं, एंगल 6 लिख सकता हूं, प्लस में यहां पर फिर से हमारा एंगल 6 इक्वल्स टू में 180 डिग्री आ जाएगा। अब क्या करना होगा, एंगल 6 प्लस में एंगल 6 करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास 2 एंगल 6 इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारा 180 डिग्री, एंगल 6 हमारा as it is equals to में 180 डिग्री। जो भी यहां पर हमारा 2 एंगल 6 के साथ मल्टीप्लाई है, दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे तो हो जाएगा डिवाइड में 2 से 180 को कैंसिल करेंगे तो 90 टाइम्स पर ये कैंसिल हो जाएगा, यानी कि एंगल 6 की वैल्यू हमारी कितनी आ जाती है, 90 डिग्री आ जाती है। जो भी हमारा यहां पर एंगल 6 है वो क्या हो गया, 90 डिग्री का हो गया। अगर ये वाला एंगल 90 डिग्री का हो गया, it means A P वाली लाइन क्या है भाई, परपेंडिकुलर है। इसके अलावा बीपी और सीपी ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं, तो ये बाइसेक्टर भी है। ये हमने यहां पर प्रूव कर दिया है। एक लाइन यहां पर नीचे की तरफ लिख देंगे फोर्थ वाले पार्ट के लिए, बिल्कुल लास्ट में हमें ये लाइन लिख देनी है, एपी इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। जो भी हमारा एपी है वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है इस लाइन बीसी पर। ये हमारा एंगल हो गया है 90 डिग्री का, तो परपेंडिकुलरली बीसी को ये बाइसेक्ट करती है एपी वाली लाइन। क्वेश्चन नंबर 1 हो जाता है हमारा कंप्लीट। अब क्वेश्चन नंबर 2 हमें करना है, तो उसके लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर।
क्वेश्चन नंबर टू आ गया, इसमें है AD is an altitude of an isosceles triangle ABC in which AB equals to में AC show that. भाई सबसे पहले क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन को समझने के लिए सबसे पहले तो एक ट्राइएंगल ड्रॉ कर लो, ट्राइएंगल ABC, ये हमारा ट्राइएंगल हमने ड्रॉ कर लिया। अब इस ट्राइएंगल में हमें एक एल्टीट्यूड बना देना है AD, तो ये हमने एक एल्टीट्यूड यहां पर बना दिया है, इस पॉइंट की नेमिंग कर देंगे, ये हमारा डी पॉइंट हो गया। हमारा ट्राइएंगल क्या है, आइसोसेलेस ट्राइएंगल है, जिसकी दो साइड ए बी और ए सी एक दूसरे के इक्वल हैं। तो ए बी और ए सी पर हमने सिंगल मार्क कर दिया, दोनों साइड इक्वल हमें गिवन है। अब हमें शो ये करना है कि ए डी बाइसेक्ट बी सी, जो भी हमारी ये लाइन है ए डी, ये इस बी सी को बाइसेक्ट करती है, यानी कि दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है। एक बात यहां पर इंपॉर्टेंट आपको समझनी है कि जो भी एल्टीट्यूड होता है ना, एल्टीट्यूड हमेशा 90 डिग्री का एंगल बनाता है, यानी कि यहां पर जो एंगल बनेगा 90 डिग्री का होगा, दूसरी तरफ जो एंगल बनेगा ये भी 90 डिग्री का होगा। दोनों तरफ एंगल्स जो बनेंगे वो 90 90 डिग्री के बनते हैं। एल्टीट्यूड बनता है तो इस तरह से होता ही है भाई। अब यहां पर फर्स्ट वाले पार्ट पर आ जाएंगे। फर्स्ट वाले पार्ट को सोल्व करने के लिए हमें दो ट्राइएंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करना होगा। भाई कौन सा ट्राइएंगल है, ट्राइएंगल ए बी डी है और दूसरा ट्राइएंगल हमारे पास ए सी डी है। इन दोनों ट्राइएंगल्स के बारे में सबसे पहले यहां पर लिखेंगे। फर्स्ट वाले पार्ट को हम सोल्व करते हैं। मैं लिखता हूं यहां पर इन ट्राइएंगल ए बी डी और दूसरा ट्राइएंगल कौन सा है मेरा, दूसरा ट्राइएंगल के बारे में यहां पर लिखेंगे। ट्राइएंगल है मेरे पास ए सी डी। इन दोनों ट्राइएंगल्स को कॉन्ग्रुएंट कर देंगे तो इजीली फर्स्ट वाला पार्ट हमारा कंप्लीट हो जाएगा और सेकंड वाला पार्ट भी कंप्लीट हो जाएगा। देखो भाई ए बी डी को देखो सबसे पहले, इसमें हमारे पास ए बी है और इसमें हमारे पास ए सी है, तो सबसे पहला पॉइंट तो हमारा यही हो जाएगा कि भाई ए बी इक्वल हो जाएगी हमारी ए सी के, ये हमें गिवन है क्वेश्चन में ही, ये हमें दी गई है। इसके बाद यहां पर हम क्या कर सकते हैं, जो भी हमारा यहां पर एंगल है, इस वाले ट्राइएंगल का एंगल ये और इस वाले में भी एंगल आता है 90 डिग्री का, दोनों ट्राइएंगल्स में, इसमें भी और इसमें भी 90 90 डिग्री के एंगल आ रहे हैं। तो मैं कह सकता हूं कि जो भी यहां पर मेरा एंगल बनेगा, कौन सा एंगल बनता है यहां पर देखो ए डी बी है और दूसरा बनता है ए डी सी। तो यहां पर मैं लिख सकता हूं एंगल ए डी बी और जो भी दूसरा एंगल मेरा है एंगल ए डी सी, ये एक दूसरे के इक्वल होंगे। क्यों होंगे? क्योंकि भाई दोनों के दोनों क्या हैं, 90 डिग्री के हैं, रीजन हो जाएगा बोथ 90 डिग्री। इसके बाद थर्ड पॉइंट की बात करते हैं। देखो इस वाले ट्राइएंगल में मेरे पास ए डी साइड आती है और यही ए डी साइड इस वाले ट्राइएंगल में भी आती है। ध्यान से देखोगे तो ए डी वाली साइड इधर वाले ट्राइएंगल में भी आती है, इधर वाले ट्राइएंगल में भी आती है, यानी कि ये कॉमन है। लिख सकते हैं ए डी इक्वल्स टू में आ जाता है ए डी, रीजन हो जाएगा यहां पर कॉमन दोनों ट्राइंगल्स में आती है, तो कॉमन रीजन यहाँ पर हमने लिख देना है। अब तीन पॉइंट हमें मिल गए हैं, तो मैं कह सकता हूं कि ट्राइंगल मेरा ए बी डी और दूसरे वाला जो ट्राइंगल है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं ए सी डी। ये दोनों ट्राइंगल्स एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हो गए। लेकिन यहां पर आपने जरूरी ध्यान देने वाली जो चीज है कौन से रूल से हुआ है। आप कहोगे कि हमें मिली साइड, फिर मिला हमें एंगल, फिर हमें मिली साइड, लेकिन ध्यान से अगर देखोगे तो देखो सबसे पहले हमारे पास 90 डिग्री का एंगल हमें मिला इक्वल, ठीक है। उसके बाद इसके अपोजिट वाली साइड क्या होती है, हाइपोटेनियस होती है। तो यहां पर देखो हमें यहां पर मिला राइट एंगल, उसके अलावा हमें हाइपोटेनियस भी मिली एक दूसरे के इक्वल, और एक साइड यहां पर हमें इक्वल मिल गई है। तो कौन से रूल से हुआ, R H S rule, introduction वाली वीडियो में मैंने बताया है। तो यहां पर आ जाएगा हमारा by R H S congruency rule से दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के हो जाते हैं कॉन्ग्रुएंट। अगर ये दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं तो मैं कह सकता हूं बी से डी और सी से डी ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। यहां पर मैं लिख सकता हूं बी डी इक्वल हो जाएगा मेरा सी डी। क्यों होगा भाई, सीपीसीटी नाम सुना है ना, उसी से ये इक्वल हो जाते हैं। अगर ये दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं तो इसकी साइड जो बी डी है और सी डी है वो एक दूसरे के इक्वल हो गई। अब बी डी और सी डी एक दूसरे के इक्वल है, इसका मतलब क्या है कि जो ए डी लाइन है वो इस बी सी को बी डी और सी डी दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती है, यानी कि बाइसेक्ट करती है। फर्स्ट वाले पार्ट में हमें यही तो करना था, तो एक पॉइंट यहां पर लिख देंगे, देयरफॉर ए डी बाइसेक्ट्स बी सी, जो भी ए डी है वो बी सी को बाइसेक्ट करती है क्योंकि बी डी और सी डी एक दूसरे के इक्वल यहां पर आ गए हैं। अब हम बात करेंगे सेकंड वाले की। सेकंड वाले में क्या करना है, देखो चुटकियों में कैसे सोल्व होता है क्वेश्चन, आपको यहां से पता चलेगा। हमें बताना है कि भाई A D bisect angle A, जो भी हमारा यहां पर एंगल बनता है नेमिंग कर लेते हैं, मान लेते हैं ये हमारा एक्स है और दूसरी तरफ हमारा वाई है। अब यहां पर देखो ये दोनों ट्राइंगल्स एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हमने कर दिए हैं आर एच एस रूल से। ये वाला ट्राइंगल और ये वाला ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए हैं, तो मैं कह सकता हूं कि एंगल एक्स और एंगल वाई क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। लिख देता हूं एंगल एक्स इक्वल्स टू में एंगल वाई कैसे इक्वल होंगे, सीपीसीटी नाम सुना होगा, इसी रूल से ये हो जाएंगे एक दूसरे के इक्वल। अगर ये दोनों एंगल एक्स और एंगल वाई एक दूसरे के इक्वल हैं, इक्वल कब होते हैं, जब जो हमारी लाइन ए डी है वो इनको बाइसेक्ट करती हो, एंगल ए को बाइसेक्ट करती है, तभी तो इक्वल होंगे ना। तो बस लाइन ये वाली उठा के यहां पर नीचे लिख देनी है, यहां पर मैं लिख देता हूं देयरफॉर A D bisects angle A, X और वाई एक दूसरे के इक्वल आ गए हैं, it means A D वाली लाइन इस पूरे एंगल ए को बाइसेक्ट करती है। क्वेश्चन नंबर टू में इतना ही हमें करना था। क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर।
क्वेश्चन नंबर थ्री इसमें दिया गया है two sides A B B C and median A M of one triangle A B C are respectively equals to side P Q Q R and median P N of triangle P Q R C figure show that है। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें फिगर दिया गया है, फिगर से ही समझ लेते हैं भाई। फिगर में हमारे पास दो ट्राइंगल हैं, पहला ट्राइंगल यहाँ पर है ए बी सी वाला, इसकी मीडियन यहाँ पर ए एम है। अब आप कहोगे मीडियन क्या होता है, तो मीडियन का मतलब आप समझो यहाँ पर जो भी मीडियन होती है ना, ए एम मीडियन है, तो इस बी सी लाइन को ये दो इक्वल पार्ट्स में बी एम और सी एम में डिवाइड करती है। मीडियन का काम यही होता है। इसी तरह से हमारे पास दूसरा ट्राइंगल है पी क्यू आर, इस पी क्यू आर में पी एन मीडियन है, तो पी एन क्या करेगी, क्यू एन और आर एन इन साइड्स को इक्वल कर देगी, क्यू आर को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगी। हम ये भी कह सकते हैं अगर मीडियन हमारी पी एन है तो एन जो है ना इसे क्यू आर वाली लाइन का मिड पॉइंट होगा, ठीक है। इसी तरह से बी सी का मिड पॉइंट क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा। सिंपल चीज आपको अभी तक मैंने बताई है। अब इंफॉर्मेशन जो दी गई है ना कि भाई ए बी बी सी और ए एम जो लाइन हमारी है, ये तीनों लाइन किसके इक्वल हैं, पी क्यू क्यू आर और पी एन के। यानी फिगर से ही अगर हम समझें, देखो ए बी पर यहां सिंगल मार्क किया गया है और पी क्यू पर भी सिंगल मार्क किया गया है, तो हम कह सकते हैं हमें क्या दिया गया है, ए बी जो है वो इक्वल हमारी है किसके, पी क्यू के। इसके बाद नेक्स्ट यहां पर आप देखो जो हमारा ए एम है इस पर तीन बार मार्किंग की गई है और जो दूसरा वाला हमारा पी एन है इस पर भी तीन बार मार्किंग की गई है। तो मैं कह सकता हूं कि जो ए एम है वो किसके इक्वल है भाई, पी एन के इक्वल है, ये भी हमें गिवन है। इसके बाद जो हमारी साइड बी सी है वो क्यू आर के इक्वल है। देखो बी से सी पर डबल मार्किंग की है और क्यू से आर पर भी डबल मार्किंग की है, तो ये दोनों भी एक दूसरे के इक्वल हैं। इट मीन्स यहां पर लिख लेते हैं बी सी इक्वल्स टू में हो जाएगा हमारा क्यू आर। ये तीन चीजें हमें दी गई हैं, तीन साइड हमें इक्वल दी गई हैं। हमें सबसे पहले वाले पार्ट में क्या करना है, ट्राइएंगल ए बी एम और पी क्यू एन को कॉन्ग्रुएंट करना है। तो इन्हीं दोनों के बारे में लिखूंगा, triangle A B M and triangle दूसरे वाला लिख लेंगे यहां पर हमारा पी क्यू एन। इन दोनों ट्राइएंगल्स में हमें तीन चीजें चाहिए। पहली चीज यहां पर देखो ए बी एम हमारा ये वाला ट्राइएंगल है और पी क्यू एन ये वाला ट्राइएंगल है। सिंगल मार्क जिन पे हो रखा है उन साइड्स को हम इक्वल कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं लिख सकता हूं कि भाई ए बी ये इक्वल हो जाएगी भाई किसके, पी क्यू के। ये हमें कहां से मिला है भाई, ये हमें क्वेश्चन में ही दिया गया है, तो गिवन रीजन यहां पर लिख देना है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो भाई ए एम जो है ए बी एम वाले की साइड है और पी क्यू एन की साइड है पी एन, ये भी तो इक्वल दी गई हैं हमें। तो इस तरह से मैं लिख सकता हूं कि भाई ए एम इक्वल हो जाएगी मेरी ए, सॉरी यहां पर हमारा पी एन आएगा, तो पी एन के। इसका रीजन भी क्या हो जाएगा, गिवन रीजन आपने लिख देना है। अब जो थर्ड पॉइंट है ना वो काफी इंटरेस्टिंग होगा। हमें कहीं पर भी ये तो दिया नहीं है कि बी एम और क्यू एन एक दूसरे के इक्वल हैं, तो ये हमें लेकर आना पड़ेगा। कैसे लेकर आएंगे, हमें दिया क्या गया है कि बी सी इक्वल्स टू में क्यू आर है, तो इसी को लिख लेते हैं भाई। सबसे पहले बी सी इक्वल हो गया हमारा यहाँ पर क्यू आर के, ये हमें गिवन है, लेकिन ये इन ट्राइंगल्स की साइड नहीं है। आप देखो बी सी क्या हमारे ए बी एम जो है इसकी साइड है ये बी सी, इस ट्राइंगल से तो अलग बाहर जाती है ना ये वाली साइड। तो मैं क्या करता हूं, जो भी मेरी बी सी और क्यू आर है इन दोनों का मैं हाफ कर देता हूं, आधा कर देता हूं, ठीक है। थोड़ा सा इसको इधर करके मैं इस तरफ भी वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं, इस तरफ भी वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं, दोनों तरफ वन बाई टू से मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो अब चमत्कार जो होगा ना उसको देखना आप। ये पूरी साइड हमारी बी सी है, मैंने इसका आधा कर दिया, वन बाई टू का मतलब होता है हाफ, आधा कर दिया, आधा होने पर कितना हो जाएगा, पूरी लाइन है बी सी, तो एम इसका मिड पॉइंट मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था। अगर मैं बी सी का आधा कर दूंगा तो कितनी बचेगी मेरे पास, सिर्फ बी एम ही बच जाएगी ना। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं one by two B C, यानी कि बी सी का जो हाफ है वो बी एम हो जाएगा। इसी तरह से जो मेरे पास यहां पर one by two Q R है, क्यू आर का मैं हाफ कर दूंगा तो क्यू एन हो जाएगा। तो यहां पर आ जाएगा मेरे पास क्यू एन लिख देना है मुझे। अब सिंपली आप देखो मेरे पास ट्राइंगल ए बी एम और पी क्यू एन की साइड आ गई हैं, बी एम और क्यू एन एक दूसरे के इक्वल आ गई हैं। मुझे यहां पर तीन पॉइंट्स मिले हैं, कौन कौन सा, ए बी इक्वल्स टू में P Q, A M equals to में पी एम और पी एन सॉरी और बी एन इक्वल्स टू में क्यू एन। ये तीन पॉइंट हमें किसके मिले हैं, ट्राइंगल ए बी एम और ट्राइंगल पी क्यू एन के। तो मैं कह सकता हूं कि भाई ट्राइंगल मेरे पास जो है ए बी एम ये कॉन्ग्रुएंट हो जाता है किसके, ट्राइंगल पी क्यू एन के। कौन से वाले रूल से हुआ है, तीनों कंडीशन में हमें साइड मिली है, साइड मिली है, साइड मिली है, तो कौन से रूल से होगा, side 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 congruency rule से दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाते हैं। फर्स्ट वाले पार्ट में हमें यही करना था, कर दिया, फर्स्ट वाला पार्ट कंप्लीट हो गया। पीछे वाले पेज पर हमने ट्राइंगल ए बी एम और पी क्यू एन को फर्स्ट वाले पार्ट में कॉन्ग्रुएंट कर दिया था एस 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 रूल से। अब हमें सेकंड वाले पार्ट में करना है ट्राइंगल ए बी सी और ट्राइंगल पी क्यू आर को कॉन्ग्रुएंट, जिनको भी करना है इन्हीं के बारे में लिख लेता हूं। In triangle A B C and जो भी दूसरे वाला ट्राइंगल है पी क्यू आर, इन दोनों को हमें कॉन्ग्रुएंट करना है, तो तीन पॉइंट्स हमें ढूंढने होंगे। सबसे पहले देखो इसमें हमारे पास ए बी है, इसमें हमारे पास पी क्यू है, ए बी और पी क्यू क्या है, एक दूसरे के इक्वल है, तो मैं लिख सकता हूं ए बी इक्वल्स टू में हमारा हो जाएगा पी क्यू। फिगर से देखना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं।
ए बी सी हमारा ये ट्राइएंगल है और ट्राइएंगल पी क्यू आर है, इनको हमें कॉन्ग्रुएंट करना है। तो देखो सिंगल मार्क वाली साइड ए बी है, सिंगल मार्क वाली साइड पी क्यू है, एक दूसरे के इक्वल हो गई। इसी तरह से डबल मार्क वाली साइड को देखेंगे, लेकिन उससे पहले आप एक चीज मुझे बताओ, जो भी मेरा यहां पर एंगल मैं लिखता हूं, ये एंगल मेरे पास एक्स है, ये एंगल मेरे पास वाई है। आपने क्या किया यहां पर ट्राइएंगल ए बी एम और पी क्यू एन को कॉन्ग्रुएंट कर दिया। भाई ए बी एम में हमारे पास एंगल एक्स आता है और पी क्यू एन में हमारे पास एंगल वाई आता है। ये दोनों ट्राइएंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट हैं, तो मैं लिख सकता हूं कि भाई एंगल एक्स इक्वल्स टू में एंगल वाई हो जाएगा। कैसे होगा? सी पी सी टी से हो जाएगा, क्योंकि दोनों ट्राइएंगल फर्स्ट वाले पार्ट में जो हमने कॉन्ग्रुएंट किए थे एक्स और वाई, उन्हीं दोनों ट्राइएंगल्स का कॉन्ग्रुएंट पार्ट है। फर्स्ट वाले पॉइंट के लिए हमने रीजन नहीं लिखा है, ये हमें दिया गया है, तो रीजन यहां पर आ जाएगा गिवन। दो पॉइंट हमें मिल गए। अब तीसरा पॉइंट क्या है, देखो हमें दिया है बी सी इक्वल्स टू में क्यू आर। देखो यहां पर हमारे पास बी सी आता है, इसमें हमारे पास क्यू आर आता है, तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं बी सी इक्वल्स टू में आ जाएगी हमारी साइड क्यू आर, ये हमें गिवन है तो रीजन यहां पर गिवन लिखेंगे। अब सिंपली हमें तीन पॉइंट मिल जाते हैं, तो मैं कह सकता हूं कि ट्राइएंगल ए बी सी ये कॉन्ग्रुएंट हो जाता है हमारा ट्राइएंगल पी क्यू आर के। कौन से रूल से हुआ है इस बात को ध्यान में रखना है। साइड एंगल साइड हमें मिली है तो एस ए ऐसे कॉन्ग्रुएंसी रूल से दोनों ट्राइएंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए। फर्स्ट वाला पार्ट हमने यहां पर सोल्व कर लिया था पीछे वाले पेज पर, और सेकंड वाला पार्ट हमने यहां पर सोल्व कर लिया है। क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर फोर के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर फोर है, इसमें दिया है BE and C F are two equal altitudes of triangle A B C using R H S congruence rule prove that the triangle A B C is isosceles है। हमें यहां पर ट्राइएंगल बनाना है। सबसे पहले ट्राइएंगल ए बी सी, इसके दो एल्टीट्यूड हैं बी ई और सी एफ। हमें R H S congruency rule का यूज करके प्रूव करना है कि ट्राइएंगल ए बी सी क्या हो, एक आइसोसेलेस ट्राइएंगल हो। तो सबसे पहले हमें कंस्ट्रक्शन करनी होगी। कंस्ट्रक्शन में क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे एक ट्राइएंगल एबीसी, इस पर एल्टीट्यूड बनाएंगे बीई और सीएफ। कैसे करना है तो देखो ट्राइएंगल तो आप इजीली ड्रॉ कर सकते हो, ये हमारा ट्राइएंगल हो जाता है भाई ए बी सी ट्राइएंगल हो गया। अब जो हमारा बी पॉइंट यहां पर है इससे हम बी ई एल्टीट्यूड बना देंगे। बी पॉइंट पर यहां पर रख के इस तरह से मैं लाइन लगा दूंगा, ये यहां पर ई पॉइंट पर आ जाएगी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा बी से ई तक हमारा एल्टीट्यूड। इसी तरह से सी से एफ तक हमें एल्टीट्यूड बनाना है। सी से एफ तक भाई मैंने ये बना दिया यहां पर एल्टीट्यूड ये वाला पॉइंट हो गया मेरा एफ है। मैंने आपको बताया है पीछे वाले क्वेश्चंस में कि जो भी एल्टीट्यूड होता है ना वो 90 डिग्री का एंगल बनाता है। इट मींस यहां पर जो हमारा एंगल बनेगा, ठीक है, ये वाला जो एंगल बनेगा 90 डिग्री का होगा। एफ सी एफ जो है ये भी एल्टीट्यूड है, तो यहां पर भी हमारा 90 डिग्री का एंगल बनेगा। एल्टीट्यूड हमेशा 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, इस बात को आपने ध्यान रखना है। अब हमें दिया क्या गया है, गिवन हमें क्या है कि BE and C F are two equal altitude. हमें बीई और सी एफ दोनों इक्वल एल्टीट्यूड दिए गए हैं, तो गिवन में इन्हीं को लिख लेंगे। बीई इक्वल्स टू में सी एफ हमें दिया गया है। हमें प्रूव क्या करना है कि ए बी सी एक आइसोसेलेस ट्राइएंगल है। आइसोसेलेस वो ट्राइएंगल होता है जिसकी दो साइड इक्वल हो, यानी कि हमें ये प्रूव करना होगा कि ए बी इक्वल है ए सी के। तो यहां पर मैं लिख लेता हूं भाई ए बी इक्वल करना है हमें उसको ए सी के, ये हमें प्रूव करना है। बात करेंगे प्रूफ की। भाई प्रूफ करने के लिए क्या किया जाए, मैं दो ट्राइएंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करूंगा। कौन कौन सा ट्राइएंगल, बी ई सी वाला ले लेता हूं, मैं लिख लेता हूं यहां पर। सबसे पहले इन ट्राइएंगल, पहले वाला कौन सा है बी ई सी, एंड दूसरे वाला जो ट्राइएंगल है ना उसको भी फिगर में देखो, दूसरे वाला ट्राइएंगल लूंगा मैं सी एफ बी। ये जो दो ट्राइएंगल मेरे होंगे, ट्राइएंगल सी एफ बी और जो दूसरे वाला ट्राइएंगल मैंने आपको बताया था बी ई सी, इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कर दूंगा तो काम खत्म हमारा ऑलमोस्ट हो जाएगा। अब आपने ध्यान से देखना है कि जो भी हमारा यहाँ पर ट्राइएंगल है बी ई सी और सी एफ बी, इनमें दो एंगल्स हमारे हैं भाई। बी ई सी वाला जो एंगल है 90 डिग्री का है, इसी तरह से सी एफ बी जो है ये भी हमारा 90 डिग्री का है। तो मैं लिख सकता हूं कि एंगल बी ई सी ये इक्वल हो जाएगा हमारा एंगल सी एफ बी के। रीजन क्या होगा भाई, बोथ 90 डिग्री, दोनों 90 डिग्री के हैं तो एक दूसरे के इसीलिए इक्वल हो गए हैं। इसके बाद सेकंड रीजन की बात करते हैं, ध्यान से देखना फिर से फिगर को। बी ई सी वाले में 90 डिग्री के अपोजिट वाली साइड कौन सी है, बी सी है, और जो दूसरा ट्राइएंगल है मेरे पास सी एफ बी, इस वाले में भी 90 डिग्री के अपोजिट वाली साइड यही आती है। दोनों ट्राइएंगल्स में बी सी वाली साइड कॉमन आ जाती है, मैंने आपको बता भी दिया है। तो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूं, बी सी, इसमें क्या होगा, देखो कैसे लिखना है वो भी जरूरी होता है। बी पहले आया है, सी बाद में आया है, तो हम लिखेंगे बी सी। इसमें सी पहले आया है, बी बाद में आया है, तो हम लिखेंगे सी बी। साइड तो हमारी वही रहेगी, हम इसको क्या बोल सकते हैं भाई, बी सी बोल सकते हैं, यही साइड रहेगी। सी बी कहेंगे तो भी हमारी यही साइड रहेगी। ये दोनों ट्राइएंगल्स में आती है तो रीजन हो जाएगा यहां पर कॉमन। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, हमें क्या-क्या चीजें मिल गई हैं।
90 डिग्री का एंगल मिल गया है, 90 डिग्री के अपोजिट वाली जो साइड होती है उसको हाइपोटेनियस कहा जाता है, वो मिल गई है। अब हमें एक साइड की भी जरूरत होगी। हमें बीई और सीएफ दिए गए हैं ना, तो भाई इस वाले ट्राइएंगल में बीईसी वाले ट्राइएंगल की साइड बीई और जो भी हमारा सी एफ बी वाला ट्राइएंगल है इसकी साइड हमारी सी एफ, ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं बी ई ये इक्वल हो जाएगी मेरी सी एफ के। रीजन क्या हो जाएगा, ये हमें दिया गया है, तो गिवन लिखकर क्लोज कर देंगे ब्रैकेट को। जो भी तीन पॉइंट थे वो हमें यहां पर मिल जाते हैं। आपने यहां पर ध्यान देना है, जो भी हमारे दो ट्राइएंगल्स हैं बी ई सी और दूसरा वाला ट्राइएंगल है हमारा यहां पर ए ट्राइएंगल सी एफ बी, ये दोनों क्या हो गए, एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट ये हो जाते हैं। कॉन्ग्रुएंट हो गए, कौन से रूल से हमें करने थे, आर एच एस रूल से करने थे। तो भाई सबसे पहले राइट एंगल हमें मिला, उसके बाद राइट एंगल के अपोजिट वाली जो साइड होती है ये क्या होती है, हाइपोटेनियस होती है। तो पहली वाली कंडीशन में राइट एंगल मिला, फिर हमें हाइपोटेनियस मिली, फिर एक साइड मिल गई। तो मैं कह सकता हूं हमने इसको किससे किया है, आर एच एस रूल से किया है। ठीक है, तो आर एच एस रूल से हमने इन दोनों ट्राइएंगल्स को कॉन्ग्रुएंट कर दिया है। लेकिन हमें प्रूव क्या करना था, हमें प्रूव करना था कि ए बी सी एक आइसोसेलेस ट्राइएंगल है। इसको आइसोसेलेस करने के लिए हमें ए बी और ए सी को इक्वल करना पड़ेगा। भाई इस वाले ट्राइएंगल में ए बी और ए सी इन दोनों ट्राइएंगल्स में आती ही नहीं है। एक चीज हम क्या कर सकते हैं कि जो मेरा ट्राइएंगल यहां पर बी ई सी है, इसमें जो ये एंगल बनता है ना, ये पूरा एंगल, इस पूरे एंगल को मैं नेमिंग कर देता हूं, ये एक्स होगा, और इधर जो एंगल बनता है ये मेरा वाई हो जाएगा। अब आप एक सिंपल चीज देखो, बी ई सी में मेरे पास एंगल एक्स आया है और जो दूसरा ट्राइएंगल है सी एफ बी, इसमें मेरे पास एंगल वाई आया है। मैं क्या कह सकता हूं कि बी ई सी का एंगल एक्स जो है और जो सी एफ बी का एंगल वाई, ये एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। रूल आपको पता ही होगा, आज कॉन्ग्रुएंट करने के बाद C P C T rule लगाया जाता है। अब यहां पर ध्यान देना है, जो मैंने एल्टीट्यूड यहां पर ड्रॉ कर रखे हैं, इन दोनों एल्टीट्यूड्स को कुछ देर के लिए मैं हटा देता हूं, थोड़ा अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाएगा। मैंने एंगल एक्स और एंगल वाई को एक दूसरे के इक्वल कर दिया, तो एंगल एक्स के अपोजिट वाली साइड और एंगल वाई के अपोजिट वाली साइड ट्राइएंगल में एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगी। अगर दोनों एंगल्स एक दूसरे के इक्वल हैं तो इनके अपोजिट वाली साइड एक दूसरे के इक्वल होती हैं। तो मैं लिख सकता हूं कि भाई एंगल एक्स के अपोजिट में ए बी वाली साइड आती है, एंगल वाई के अपोजिट में ए सी वाली साइड आती है। तो इस तरह से लिखा जा सकता है कि भाई ए बी इक्वल्स टू में हो जाएगा मेरा ए सी, और बड़ा सा रीजन यहां पर लिखेंगे Side opposite to equal angles are equal. जो भी हमारी इक्वल एंगल्स के अपोजिट में साइड्स होती हैं वो एक दूसरे के इक्वल होती हैं, इसीलिए ए बी और ए सी एक दूसरे के इक्वल हो गया है। हमें यही प्रूव करना था कि ए बी और ए सी एक दूसरे के इक्वल हैं। अगर कोई भी ट्राइएंगल की दो साइड एक दूसरे के इक्वल होती हैं तो वो ट्राइएंगल हमारा आइसोसेलेस ट्राइएंगल हो जाता है। लास्ट में यहां पर एक लाइन और लिख देंगे, Therefore ABC is a isosceles triangle. दो साइड एक दूसरे के इक्वल आ गई हैं तो ABC जो हमारा है ये हो जाता है एक आइसोसेलेस ट्राइएंगल। क्वेश्चन नंबर 4 हो जाता है कंप्लीट। लास्ट क्वेश्चन बचता है, उसके लिए मूव करेंगे नेक्स्ट पेज पर। एक्सरसाइज का लास्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर 5 हमारे सामने है। इसमें दिया गया है ABC is an isosceles triangle with AB equals to में AC, draw AP perpendicular to BC, show that angle B equals to में सी। बहुत सिंपल चीज हमें दी गई है कि ABC इज एक आइसोसेलेस ट्राइएंगल है। तो भाई सबसे पहले एक ट्राइएंगल ड्रॉ कर लेना है, ट्राइएंगल ABC। ये एक आइसोसेलेस ट्राइएंगल है। इसमें AB और AC जो हमारी ये साइड है, AB और AC ये एक दूसरे के इक्वल हैं, तो इन पे इस तरह से सिंगल मार्क हमें कर देना है। अब हमें क्या करना है, ए पी ड्रॉ करना है, परपेंडिकुलर होगा जो बी सी पर, तो एक लाइन ए से हम ड्रॉ करेंगे बी सी की तरफ, ठीक है। ये वाली जो लाइन मैंने ड्रॉ कर दी है ये हमारी क्या हो गई, ए पी वाली लाइन हो गई। इस पॉइंट का नाम पी रख देंगे। और ये लाइन क्या है भाई, यहां पर जो सिंबल लगा हुआ है ये है परपेंडिकुलर का। परपेंडिकुलर हमेशा 90 डिग्री का एंगल बनाती है। इस तरफ भी 90 डिग्री का एंगल बनेगा और इस तरफ भी 90 डिग्री का ही एंगल हमेशा बनता है। दोनों तरफ 90 डिग्री के एंगल बनते हैं परपेंडिकुलर पर। अब हमें क्या बताना है कि एंगल बी और एंगल सी एक दूसरे के इक्वल हैं। भाई एंगल बी आपको यहां पर दिख रहा है, एंगल सी यहां पर आपको दिख रहा है, इन दोनों एंगल्स को हमें इक्वल करना है। इक्वल कैसे किया जाएगा, आसान तरीके से समझो। सबसे पहले मैं ट्राइएंगल लूंगा, मुझे दो ट्राइएंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करना होगा। कौन कौन सा, सबसे पहले मैं लेता हूं ट्राइएंगल ए बी पी, उसके बाद जो दूसरा ट्राइएंगल है वो ले लेता हूं मैं ट्राइएंगल ए सी पी। इन दोनों ट्राइएंगल्स को अगर मैं कॉन्ग्रुएंट कर देता हूं, ए बी पी और ए सी पी, फिगर में देखो ए बी पी वाला ट्राइएंगल है और दूसरा कौन सा है, ए सी पी वाला ट्राइएंगल है। इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट करने के लिए सबसे पहली चीज क्या है मेरे पास है, देखो यहां पर एंगल 90 डिग्री है, ये एंगल भी 90 डिग्री है। इस वाले ट्राइएंगल में कौन सा है, ए पी बी, और दूसरा हमारा ट्राइएंगल में एंगल ए पी सी, दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं। तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं एंगल ए पी बी ये इक्वल हो जाएगा मेरा एंगल ए पी सी के। रीजन क्या होगा, दोनों 90 डिग्री के हैं तो बोथ 90 डिग्री यहां पर हमें लिख देना है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, दोनों साइड मेरी ए बी और ए सी एक दूसरे के इक्वल दी गई हैं, तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं भाई ए बी इक्वल्स टू में मुझे दिया गया है ए सी, ये हमें गिवन है। यहां पर आप देख सकते हो ए बी ए सी एक दूसरे के इक्वल हैं, रीजन भी आपने गिवन ही लिख देना है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, हमारे पास देखो जो भी ट्राइएंगल है इसकी साइड ए पी इधर वाले ट्राइएंगल में भी आती है, इधर वाले ट्राइएंगल में भी आती है, तो मैं इस तरह से लिख सकता हूं ए पी इक्वल हो जाएगी हमारी ये ए पी के ही दोनों ट्राइएंगल्स में आती है, तो रीजन हो जाएगा यहां पर कॉमन। तीन पॉइंट मुझे मिल गए हैं। अब तीन पॉइंट क्या क्या हैं ये ध्यान रखना है हमें। सबसे पहले हमें 90 डिग्री का एंगल मिलता है, उसके बाद हमें 90 डिग्री के अपोजिट वाली साइड्स मिलती हैं। 90 डिग्री के अपोजिट हमेशा हाइपोटेनियस होती है, तो पहले हमें राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री का एंगल मिला, उसके बाद जो यहां पर हमें मिली ये क्या है, हाइपोटेनियस एक दूसरे के मिल इक्वल मिल गई, और उसके बाद हमें साइड से एक दूसरे के मिल गई। तो मैं कह सकता हूं कि भाई ट्राइएंगल मेरा ए बी पी जो है वो कॉन्ग्रुएंट हो जाता है ट्राइएंगल ए पी सी के। कौन से रूल से हुआ है, आर एच एस वाले रूल से हुआ है, तो यहां पर आ जाएगा हमारा R H S congruency rule. दोनों ट्राइएंगल एक दूसरे के इक्वल हमारे हो गए हैं, कॉन्ग्रुएंट हमारे हो गए हैं, तो जो इनके करस्पॉन्डिंग पार्ट हैं, देखो इसमें एंगल बी आया है, इसमें एंगल सी आया है, वो भी क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के इक्वल हो जाएंगे। तो एंगल बी इक्वल्स टू में एंगल सी मैं लिख सकता हूं। कौन सा रूल लगेगा भाई, सी पी सी टी वाला रूल लगेगा। इसमें हमारे पास देखो एंगल कौन सा आता है, बी आता है, इसमें हमारे पास सी आता है, तो यहां पर हमारे दोनों ट्राइएंगल्स हो जाते हैं एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट और इनके दोनों करस्पॉन्डिंग एंगल्स भी एक दूसरे के इक्वल हो जाते हैं। एक छोटी सी मिस्टेक आप कहोगे आपने कर दी है, यहां पर लिखा है ट्राइएंगल एसीपी और यहां पर लिख दिया है एपीसी, तो इसको सही करके ट्राइएंगल यहां पर हम लिख देते हैं एसीपी। क्वेश्चन नंबर फाइव हुआ हमारा कंप्लीट, यही हमें शो करना था, एंगल बी इक्वल है सी के, तो क्वेश्चन नंबर फाइव के साथ exercise 7.3 भी कंप्लीट हो गई। उम्मीद करता हूं सभी के सभी क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। अगर समझ आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने क्लासमेट्स के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, और जो भी नए स्टूडेंट्स आते हैं Class 9th के, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि Class 9 से रिलेटेड मैथ की, साइंस की या फिर अदर सब्जेक्ट्स की वीडियोस इसी तरह से चैनल पर आती रहेंगी। इसके अलावा चैप्टर नंबर 7 ट्राइएंगल्स के इंट्रो वाली वीडियो, exercise 7.1, 7.2, 7.3, total 4 video बनाई गई हैं इस चैप्टर की। चारों वीडियोज के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किए गए हैं, सभी को देखना और अच्छी तरह से समझ लेना, जल्दी से जल्दी चैप्टर अपना ये कंप्लीट कर लेना। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट चैप्टर के इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में या फिर Instagram पर।